बातचीत का माध्यम। जी हाँ, मैं टेलीफोन हूँ। हिंदी प्रेमी मुझे दूरभाष के नाम से पुकारते हैं। मुझे कौन नहीं जानता। मेरे माध्यम से तुम दूर से दूर बैठे व्यक्ति से इस तरह बात कर सकते हो, मानो वह तुम्हारे सामने ही बैठा हो और मध्य में कोई पर्दा या दीवार हो। इस समय मेरे परिवार की सदस्य संख्या इतनी अधिक है कि उनकी गिनती करना कोई आसान काम नहीं। मेरे इन संबंधियों ने एक कमरे को दूसरे कमरे से, एक नगर को दूसरे नगर से और एक देश को दूसरे देश से इस तरह जोड़ दिया है कि उनके बीच की दूरी मनुष्य को महसूस नहीं होती। मेरे आविष्कार की कहानी। मेरे जन्मदाता आविष्कारक का नाम अलेक्जेंडर ग्राहम बेल है, लेकिन उससे पहले भी कई व्यक्तियों के मस्तिष्क में मेरी कल्पना हिलोरे मार रही थी। सबसे पहले मेरा मस्तक अपने पितामह हेमोल्टेज के चरणों में श्रद्धा से नत होता है, जिन्होंने लहरों की वैज्ञानिक सच्चाई को दुनिया के सामने रखा। इस जर्मन वैज्ञानिक ने दो प्यालों के बीच एक तार रखकर दूर तक आवाज़ भेजने के कई परीक्षण किए। इस संबंध में उसने एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक सेंसेशन ऑफ टोन भी लिखी। इसमें प्रतिपादित सिद्धांत ही मेरे जन्मदाता ग्राहम बेल की प्रेरणा के स्रोत सिद्ध हुए। सन 1821 में चार्ल्स व्हीटस्टोन ने भी अपने अद्भुत यंत्रों द्वारा दूर दूर तक आवाज़ पहुँचाने के अनेक परीक्षण किए। जर्मनी के एक अन्य वैज्ञानिक फिलिप रेज ने भी इस दिशा में कुछ प्रयत्न किए, लेकिन उसका यंत्र मानव ध्वनि को अधिक दूर ले जाने में सफल नहीं हो सका। 19वीं सदी के मध्य तक मैं केवल कल्पना की ही वस्तु बना रहा। अंत में मार्च 1876 में ग्राहम बेल इस कल्पना को साकार रूप देने में सफल हुए। ग्राहम बेल ने अमेरिका के फिलाडेल्फिया नगर में रहने वाली एक प्रदर्शनी में मुझे जनता के सामने प्रदर्शित करने का फैसला किया। एक दिन ब्राजील के राजा तथा रानी प्रदर्शनी देखने आए। उन्होंने मेरा प्रयोग करके देखा और अनायास ही उनके मुँह से निकल पड़ा, ओ भगवान, यह तो बोलता है। महान अंग्रेज वैज्ञानिक कैल्विन ने भी मुझे उस नुमाइश में देखा। अब लोग मुझमें रुचि लेने लगे थे। कुछ ही समय में मेरा तथा मेरे जन्मदाता का नाम सारी दुनिया में फैल गया। जगह जगह टेलीफोन तार फैलाने का काम शुरू हो गया और बहुत ही कम समय में मैं सारी दुनिया में एक लोकप्रिय वस्तु बन गया। मार्च 1976 में मैं अपने जीवन की शताब्दी पूरी कर चुका हूँ। ग्राहम बेल ने पहले पहल जिस रूप में मुझे जन्म दिया था उसमें और मेरे आज के रूप में बहुत अंतर आ गया है। पहले तो मैं बहुत लंबा तथा भारी था, अब तो कान से सुनने और मुँह से बोलने के लिए एक ही आला यंत्र होता है, जिसे अंग्रेजी में रिसीवर कहते हैं। मेरे अंदर के यंत्र, तुमने मेरा इतिहास तो जान लिया, लेकिन शायद अब यह जानने के लिए उत्सुक होंगे कि मैं किस जादू के जोर पर तुम्हारी आवाज़ मीलों दूर बैठे तुम्हारे मित्र के पास ज्यों की त्यों पहुँचा देता हूँ। जिसे तुम रिसीवर कहते हो, उसके बोलने वाले हिस्से के अंदर धातु की एक चपटी और पतली पतरी होती है, जिसे डिस्क या डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम के पीछे कार्बन के पतले तथा छोटे छोटे टुकड़े पड़े रहते हैं। जैसे ही तुम बोलते हो, तुम्हारी आवाज़ से इसमें कंपन पैदा होती है। यह कंपन जिसे तुम ध्वनि की तरंगे भी कह सकते हो, तारों के ज़रिए दूसरी ओर सुनने वाले के रिसीवर के कान वाले हिस्से में पहुँच जाता है। रिसीवर के हिस्से में बेलन के आकार का चुंबक का एक टुकड़ा लगा होता है, जिसके आगे रेशम से ढके तारों से लिपटा हुआ नरम लोहे का टुकड़ा लगा रहता है। इसका आखिरी छोर तारों से जुड़ा रहता है और इसके बिल्कुल सामने लोहे की एक लोचदार डिस्क होती है। जब बोलने वाले की आवाज़ का कंपन रिसीवर के कान वाले भाग में जाता है और रेशम से लिपटे हुए तार से गुजरता हुआ सॉफ्ट आयरन के टुकड़े में पहुँचता है तो उसमें चुंबकीय प्रभाव पैदा हो जाता है। आवाज़ तेज होने पर यह प्रभाव अधिक होता है और धीमी होने पर कम। अब लोहे का टुकड़ा अपने चुंबकीय प्रभाव के कारण लोहे की लोचदार डिस्क को अपनी ओर खींचता है, जिससे एक कंपन पैदा होती है। यही कंपन तुम्हें शब्दों के रूप में सुनाई देता है। क्यों, समझ में आया ना यह जादू? मेरी कार्य प्रणाली है तो सामान्य रूप से मैंने तुम्हें अपनी कार्य प्रणाली बता दी, लेकिन शायद तुम अधिक विस्तार से मेरी कार्य प्रणाली जानना चाहोगे तो सुनो। हर एक छोटे शहर में एक टेलीफोन एक्सचेंज केंद्र होता है। इस एक्सचेंज का काम होता है कि जिस व्यक्ति से तुम बात करना चाहते हो उसका नंबर मिला दे। जब तुम अपना टेलीफोन उठाते हो तो विद्युत तरंगों द्वारा एक्सचेंज की घंटी बजने लगती है और ऑपरेटर, जो व्यक्ति एक्सचेंज में तुम्हारा नंबर मिलाने के लिए बैठा रहता है, तुरंत तुम्हारी बात सुनने के लिए रिसीवर उठा लेता है और तुम्हारे मांगे गए नंबर को प्लग द्वारा तुम्हारे नंबर से मिला देता है। अब ऊपर बताए गए सिद्धांत के अनुसार तुम अपने मित्र से बात कर लेते हो। यही रही स्थानीय लोगों से टेलीफोन मिलाने की बात, लेकिन अगर तुम किसी दूसरे नगर में बैठे हुए मित्र से टेलीफोन मिलाओ तो उसके लिए तुम्हें ना तुम्हारे नगर का ऑपरेटर तुम्हारे मित्र का नंबर मिला देता है। एक एक्सचेंज से दूसरे एक्सचेंज को तारों द्वारा जोड़ा जाता है। अब टेलीफोन के तार ज़मीन के अंदर बिछाए जाने लगे। ज़मीन के अंदर बिछाए जाने वाले इन तारों को केबल कहते हैं। अब मेरी कार्यप्रणाली में पहले से भी काफ़ी सुधार हो गया है। उदाहरण के लिए बड़े बड़े शहरों में अब एक्सचेंज से नंबर मांगने की ज़रूरत नहीं है। अब यह कार्य मेरे नए मॉडल में लगे डायल नामक अंक की सहायता से स्वतः ही हो जाता है। दूसरे शहरों के नंबर भी डायल की गई सहायता से ही मिलाने का कार्य तेज़ी से फैलाया जा रहा है। उपसंहार, इतना ही नहीं, अब तो सेलुलर सेवा रूप में मेरा विकास हो चुका है। इसके माध्यम से किसी भी व्यक्ति से, चाहे वह कार में घूम रहा हो, किसी सभा में बैठा हो या मनोरंजन में संलग्न हो, जहाँ से दूरभाष बहुत दूर है, तब भी वह सेलुलर फ़ोन से संपर्क कर सकता है। अर्थात सेलुलर फ़ोन द्वारा किसी भी व्यक्ति से कहीं भी संपर्क किया जा सकता है। इसे एयरटेल प्रणाली कहते हैं। उपग्रह द्वारा मोबाइल टेलीफोन रूप में विकास ने तो मेरी काया ही पलट दी है। इस सेवा का नाम है G M P C S. यह सैटेलाइट फ्रीक्वेंसी पर काम करती है। इसके ज़रिए ऐसे दुर्गम क्षेत्रों में बात की जा सकती है जो संचार संपर्क की दुनिया से सर्वथा अछूते हो। है ना ये आश्चर्य की बात।